नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजन तीबारी और आप देख रहे हैं जोतिश मंत्र जैसे कि आपको मालमी की आने वाली 7 तरिक स्राइब्स है याने 7 अक्टूबर से नौरात्र शुरू हो रहे हैं और इस नौरात्र का सभी लोगों को याने सभी हिंदू लोगों को इंतजार रहता है कि कभ नवरात्र आए और कभ हम उसके पूजन भजन का है ठीक है तो साथ अक्टूबर से नवरात्र शुरू हो रहे हैं तो हम आज के इस वीडियो में जानेंगे कि नवरात्र में जिसे आप जानते कि घट स्थापना का बहुत ही महत्र है क्योंकि मूर्ति की स्थाप करने की जो सही और सरल बिधी है वो क्या है साथ ही आपको यह बताऊंगा कि घट स्थापना तो अपने कर ली लेकिन उसका विसरजन कैसे किया जाता है वो भी आपको मैं आज बताने बाला हूँ ठीक है तो चलिए शुरू करते है तो पहले हम यह जानते है कि घट स्थापन जो है उस क्यों की जाती है घट स्थापना या घट होता क्या है घट स्थापना क्या महत वह यह जान लेते है तो घट मतलब होता है घडा बरतन या लोटा इसका दूसरा भी मतलब होता है घट मतलब होता है हृदय चित या मन तो हम क्या करते है हम हमारे मन रूपी हमारे चि दिनों के लिए घट के रूप में याने घड़े के रूप में हमारे हृदे को मा के चर्णों में समर्पित करते हैं, मा के चर्णों में रखते हैं, ताकि हमारा जो हृदे है, हमारा जो चित है, मा के चर्णों में लगा रहा है, इसलिए हम घट की स्थापना करते हैं, और बेस फिर अब बढ़ना आपको समान रहे, इस करण से भट की स्थापना के लिए किन चीजों की जर्वत होती है, क्या-क्या सामागरिय उसमें होती है, जलो जाल लेते हैं क्या है था चली में आपको मुझा को पूरी सामगी लगने वाली एक है तो आपको सिक्का ले ले जए कितने का भी होसकता है इसके बाद सुपारी लेना है देख रहे हैं लहां बोल्टी शे सामग्ला लेना है और है जो जो विला ऑपको लेनाosition है इसके बाद आपको और रख्या चाहिए आपको पंच पनलब चाहिए पांच तरे के पत्ते होते हैं लेकिन अगर आपको पांच तरे के पत्ते नहीं मिले तो आप आम के पत्ते भी ले सकते हैं इसके बाद आपको एक कलश चाहिए आप चाहे तो मिट्टी का कलश ले सकते हैं इसके बाद आपको कुछ जो लेना है यह जो है और आपको यहाँ पर ग्यहू लेना है इतनी चीज़े हैं इसके साथ आपको चाहिए एक इसके साथ आपको एक नारियल चाहिए नारियल लेना है इसके बाद नारियल पर लपेटने के लिए आप पर चुन्डरी ले सकते हैं य अब सबसे पहले क्या कर रहा है इसके उपर हम एक स्वास्तिक बनाएंगे ठीके यह हमने स्वास्तिक बनाया कि स्वास्तिक बनाने के बाद आप इस टाइब से कर देंगे इसको यह आपकर स्वास्तिक बन गए ठीक है आप चाहे तो यहाँ पर आप ओम भी बना सकते हैं अगर आप ओम चाहे तो आप ओम भी बना लीजे यह आपको ओमन गें और यह आपने हाँ पर स्वास्ति बना गें इस स्वास्ति को हम इस टाइप सी यहाँ पर रखेंगे ओके चलिए आप मैं क्या करता हूँ इसके उपर थोड़ा सा जो जल है वो जल डाल देता हूँ जल डाल दे है जल के सासाथ आप गंगर जल जूरूदा यहां पर निफूल अकर आपको 1 तील पर आ पूंधिकर आप को सी यह इसके बान प्त्त इसे हैं जो जो डॉली अक्षच्छ तहें इसमें सब आपको डाल देना है ठीक है इस तरह से उसका रूजा कर दिया अब यह जो पंच पनलों रहे यानि कि प्थे पत्ते हैं इन पत्तों में भी आप थोड़ा-थोड़ा क्या करेंगे यह को कूकु लगा लेंगे सिंदर करेंगे one Ellis दागा बंदेंगी सक्राइब इसको नहीं रखना छाईए इसलिए मनिनी नारियल prick Champ, इस तरह को या आके लाल कपड़ेंगें इस 만든 दोनु पर है इस तरह से लाल कपड़ेंगे आप इस नारियल की चुरिया लाल कपड़े suggested is नारियल को पूरा तरीके से बांग देंगे इस टाइप से लपेट देंगे पूरा लपेट दिये इसके बाद इसके उपर नारियल है इसको आप इस मोली से बांग देंगे इस टाइप से आपने इसको बांग दिया है ठीक है आपको ध्यान रखना है कि इस नारियल का मूह आप इधर बेठें तो यह इसा रखाएगा इस प्रकार से आपकी जो डारेक्शन है वो केसी है उस तरह से आप इसको रख देंगे तो मैंने यहां पर रख दिया है तो मैंने इतना काम कर दें अब मैं आगे बताता हूं कि आगे क्या करना है ठीक है मैं अभी इसको थोड़े इन दोनों को मिक्स करके हम क्या करएगे इसके अंदर इस टैप से मैं इस टाइप से मेंने क्या करएगा कि जो और गेहूं दोनों इस पर डाल दिया है इसके बाद मेरे को क्या करना है थोड़ा सा जल लेके इसके उपर छीट देना है ताकि वह अच्छे से उख जाए यह जो आपका कलश है इस कलश को आप बीचन बीच यहाँ पर इस्थापित कर दिजिए इसके बाद आपको क्या करना है कि यह जो आपके 5 पल्लव है कि इस 5 पल्लव को आपको इस स्ट्याप से जमा वास чावल पलेट तो चावला प्लेट को इसके उपर रख देना है देखिए कितना अच्छा लग रहा है इस समय आप इसको अलग अलग कर दीजे तो अच्छे से इसका लुक आएगा ठीक है और अब यह जो नारियल है मैंने आपको बताया था किस डारेक्शन में रखना है जिदर इसका मूश ह होगा उसको आपके अपने साइड रखना है तो मैंने इस साइड इसको रख लिया है इस तरीके से आप कलश की स्थापना करेंगे अब यह आपको रखना किदर है वो देखना है इसके लिए मैं बताता हूँ कि किस साइड में रखना है तो कलश रखने का जो सही दिशा है व इस दिशा आपको suitable लग रही है उस दिशा में ही आप इसको रखेंगे ठीक है अब में बताता हम कि देवी जी को किस प्रकार से आपको स्थाफित करना है ठीक है इस चोकी के उपर पेले आपको इसके उपर पेले आपको लाल कपड़ा बिशा लाए जैसे बेने लाल कपड़ा इसके पास मेरे को देवी जी की जो ब्रतिमा है या देवी जी की फोटो है उसको इस्थापित करना है तो ईत्ते two आफी इस्तापित कर दिया देवी जी की फोटो को इससतापित कर दिया है जिए इस तरह से आधि इस घी को हमने कर दिए अब बात आदी कि कुलश हमको कहां रखना Korean तो कलश या तो आप इस साइड रख दीजे यानि कि देवी जी का जो है उसका उनका जो लेफ्ट एंड है या आपका जो राइट है ठीक है वहाँ पर आप इसको रख सकते हैं तो यह जो मेरा कलश है इसको में उठा कर क्या करूँगा कि यहां पर रख दूँगा यह मेरे कलश हो गया कलश की मैंने इस स्थापना कर दी इस समय और यह देवी जी के साइड में यानि देवी जी का जो लेट हेंड हो इसका इट है यह अपना इसका सीस्थापना हो गई है ठीक है Epic क्योँकि प्रत्रम पूजेयं फिंकी च्थभ नहीं करना है इस टाइप से हम गया नेban टो इस सफ्सक्राइब और इस से लेकिसे अचिए ज़ए पड़का हैं। तो आफ दन के बाद बात अगर अगर परकार क correlate प्रॉब्रम होती है, जो आपनी बनाए, इसके विर्जन कारेंगे? वह मैं आपको बताता हूं, तो आप थोड़े देर के लिए कलश उठा रहा हूं ताकि आपको बता सकूँ कि डेश्पटार्पे बिसरजिन करना है, ठीक है मैंने यह कलश यहां से उठा लिया है, ठीक है, यह कलश है इसमें सबसे पेरिद आप ये नारेल जो है नारेल या तो आप इस नारेल को खोल कर या आपने नारेल खोल लिया ये जो आप चुन्तरी है ये चुन्तरी आप कहीं अच्छी जगे आप रख सकते हो चुन्तरी को और नारेल को आप बहा सकते हो यह जल प्रवाहित इसका कर सकत ठीक है यह जो पंच पल्लब है यह पंच पल्लब को आपको क्या करना है कि नारेल के साथ ही इसको प्रवाहित कर देना है ठीक है अब इसके जो जल है इसमें जो जल भरा हुआ है इस जल को आप पूरे घर में आप छड़कना है इस जल को पूरे घर में चड़कना है साथ में जल बच जाए बाद में उस जल को सभी लोग प्रशात के रूप में क्रहन कर देना है ठीक है इसके अंदर जो सुपारी रखी है लोग इलाइची रखी है उनको भी आप चाहे तो खा सकते हो या दान कर सकते हो साथ पर जो सिक्का रखा है उसको आप दान कर देंगे इस तरीक आप घर के सावी सप्थार्दक अंदर करसकते हैं तो यह है इसकी प्रक्रिया बेसरजन की अब मैं आपको बताता हूं क घट स्थापना का जो महुरते महुरते है वो है 7 अक्टूबर को सुबे 6 बचकर 17 मिनिट से 7 बचकर 7 मिनिट तक च के다 जो साथ तारिक को 6 बचकर 17 मिनिट से 7 बचकर 7 मिनिट तक का शुब मोहरत है इसी मोहरत में आपको घट की स्थापना करनी है तो केसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दीगे जान करी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक किजे शेर कीजे और मेरे शेर जोतिश मंद को सब्सक्राइब करना न भूले आज के लिए बस नहीं मिलते के नहीं बिशेक साथ तता आपने ये खुश और मुझे दिजाग्या जाहिए